नमस्कार साथियों, सेक्शन 482 के तहत किसी FIR को क्वैश करते वक्त क्या High Court के पास ये पावर है कि वो उन allegations के मेरिट में जा सके? हाल ही में Supreme Court का इस इशू पर एक लेटेस्ट judgment आया है। चलिए जानते हैं इस judgment के बारे में ब्रीफ में। इस केस का नाम State of MP versus Kunwar Singh है, जिसको Supreme Court की जस्टिस डी वाई CHANDRACHUD और जस्टिस एम आर शाह की डिवीजन बेंच के द्वारा डिसाइड किया गया है। इस केस के facts इस प्रकार हैं। एमपी गवर्नमेंट ने एक योजना चलाई थी, जनानी मोबिलिटी एक्सप्रेस स्कीम, जिसको इंप्लीमेंट करने के लिए कई मेडिकल ऑफिसर्स अपॉइंट किए गए थे, जिनमें से एक अक्यूज्ड Kunwar Singh भी था, जिस पर यह एलिगेशन लगे थे कि उसने कुछ फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज करी थी, यानी पैसों की हेरफेर करी थी। इसकी जांच के लिए वहां के कलेक्टर ने एक कमेटी अपॉइंट करी थी और कमेटी ने इसके खिलाफ एक FIR पुलिस में रजिस्टर कराई थी, जिसको क्वैश कराने के लिए अक्यूज चला गया High Court में। अक्यूज की पिटीशन को अलाउ करते हुए High Court ने यह ऑब्जर्वेशन दी कि फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज के केसेस में जो पर्सन फाइनेंशियल प्रपोजल को अप्रूव करता है उसको सावधान होने की आवश्यकता होती है, लेकिन अगर अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते वक्त कोई नेग्लिजेंस उसके द्वारा होता है तो इससे उस पर कोई भी क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं होगी, और ये तब तक नहीं होगी जब तक ये साबित ना कर दिया जाए कि उसका कोई अनलॉफुल गेन हुआ है, यानी कि उसका गैर कानूनी तौर पर कुछ फायदा हुआ है। High Court के द्वारा पिटीशन को अलाउ किए जाने के बाद State of MP चली गई Supreme Court में। Supreme Court ने अपनी ऑब्जर्वेशन में कहा कि सेक्शन 482 की स्टेज पर जहां पर High Court किसी FIR को क्वैश करती है तो उस स्टेज पर High Court trial court की तरह किसी भी evidences को स्क्रूटनाइज यानी कि एनालाइज नहीं करेगी, और अगर High Court ऐसा करती है तो वो डेफिनेटली जो सेक्शन 482 के तहत उस पर लिमिट्स हैं उसको वो क्रॉस करती है। आगे Supreme Court ने कहा कि हाई कोर्ट्स एलिगेशन के मेरिट्स पे, यानी कि ये एलिगेशन कितना सही है या फिर गलत है और उसमें क्या evidences प्रोड्यूस किए गए हैं, उसको एनालाइज नहीं कर सकती। और इसके साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि FIR इंसाइक्लोपीडिया की तरह नहीं हो सकती जिसमें कि पूरे डिटेल में ये बताया गया हो कि ये ऑफेंस इस प्रकार हुआ था।
इन ऑब्जर्वेशंस के बाद Supreme Court ने State of MP की इस अपील को अलाउ करते हुए ये कहा कि इस केस में स्पेसिफिक allegations लगे हैं फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज के। इन ऑब्जर्वेशंस के बाद Supreme Court ने High Court के इस ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया। अगर दोबारा से Supreme Court की इस रूलिंग को समराइज करे तो बेसिकली Supreme Court ने यह कहा है कि सेक्शन चार सौ बयासी की स्टेज पर High Court allegations के मेरिट पर नहीं जा सकती और इसके साथ ही High Court को यह भी परमिशन नहीं है कि वो एविडेंसेस को स्क्रूटनाइज करे। इसी प्रकार की लेटेस्ट judgment के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करें ताकि लेटेस्ट judgment की वीडियो आप तक पहुंच सके।